राम राम किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल किसानों की पाठशाला में। हमारे काफ़ी किसान भाइयों के कमेंट्स आ रहे हैं कि हम आलू की खुदाई करना चाहते हैं, लेकिन जो आलू की वेल है वो अभी हरी भरी है, तो इसे सुखाने के लिए हम कौन सी दवा का प्रयोग करें जिससे कि आलू खुदाई में जो लेबर का खर्चा है वो कम आ सके, या फिर हम मशीन द्वारा भी आलू की फसल की खुदाई कर सकें। तो किसान भाइयों, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आलू की बेल सुखाने के लिए आपको कौन सी दवा का इस्तेमाल करना है, कितनी मात्रा में दवा को लेना है, यह दवा कितने दिनों में आलू की बेल को सुखा देती है और इसका आलू के कंदों पर कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं होता है। तो किसान भाइयों, दवा की बात करें तो आपको मार्केट से लेके आनी है पैराक्वाइट डाइक्लोराइड चौबीस परसेंट एस एल। इसकी मात्रा की बात की जाए तो इसकी एक लीटर मात्रा एक एकड़ खेत के लिए पर्याप्त रहती है। एक लीटर दवा को आप लगभग डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी में अच्छी तरह से घोल बनाकर अपनी फसल पर छिड़काव करें। किसान भाइयों, कोशिश करें कि आप इस दवा का छिड़काव सुबह के समय करें, जिससे कि पूरे दिन की जो धूप है वो मिल जाती है। पूरे दिन की धूप मिल जाने पर यह दवा पौधों में सही ढंग से संचारित हो जाती है और पौधा दो दिन में पूरी तरह से सूख जाता है। यानी कि इस दवा का छिड़काव करने के दो दिन में ही आलू की जो वेल है वो पूरी तरह से सूख जाती है। किसान भाइयों, बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की, यानी कि नुकसान की, तो किसान भाइयों, इस दवा का आलू के कंदों पर किसी भी तरह का कोई नुकसान नहीं होता है। लेकिन दवा का छिड़काव करते समय इस बात का ध्यान रखें कि पड़ोस वाले खेत में कोई फसल होने पर यह दवा उस खेत तक ना पहुंच पाए, क्योंकि यह दवा किसी भी पौधे पर पड़ने के बाद पौधे को पूरी तरह से सुखा देती है। तो किसान भाइयों, आप अपनी आलू की बेल को सुखाने के लिए पैराक्वाइट डाइक्लोराइड दवा का इस्तेमाल करें। किसान भाइयों, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एवं शेयर ज़रूर करें।